नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आप सभी का Vector Educators के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे कि बहुत दिन से मेरे वीडियो नहीं आ रहे थे, लेकिन अब ये सीरीज जो मैं कंटिन्यू करने जा रहा हूँ ये कंटिन्यू रहेगी आपकी, और तब तक रहेगी जब तक मैं आपका सिलेक्शन नहीं करवा देता हूँ। कुछ ऐसे कारण थे जिनकी वजह से मैं ऑनलाइन नहीं आ पा रहा था। मैं ऐसी जगह पर था जहाँ पर कोई ऐसी व्यवस्था नहीं थी जिससे कि मैं आपके लिए वीडियो लेकर आ पाऊँ, जिससे बहुत दिन हो गए कि डिसकंटिन्यूटी बनी रही। लेकिन अब हमारे वीडियो रेगुलर आएंगे, आपको रेगुलर पढ़ने को मिलेगा। तो जितने भी आपके दोस्त हैं उन सभी तक इस बात को आप पहुंचा दीजिएगा कि वीडियो आने लगे हैं। आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, और जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं जो हमसे ऑफलाइन पढ़े हुए हैं उन तक भी अगर बात ये नहीं पहुंची है तो आप अपने मित्र यारों के द्वारा उन तक ये बात पहुंचा दें। और इसके अलावा हमारे जितने भी आ, हमको प्यार देने वाले ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के साथी हैं वो सभी इस पर जुड़ जाएं, क्योंकि अब जो मैं सीरीज़ लेकर आया हूं, जैसा कि आप लोगों को पता है IBPS PO का भी क्या आ चुका है, नोटिफिकेशन आ चुका है, और इसके पहले rrb Clerk का और rrb PO का ऑलरेडी आ चुका है, उसका पेपर आने वाला है। तो हम लोगों को इन सब की क्या करनी है, तैयारी करनी है, जैसा कि आप लोग कर ही रहे होंगे तैयारी। लेकिन उस तैयारी में और हम अच्छे से तैयारी कर पाएँ, जैसे कि आप लोग rrb Clerk और rrb PO की ऑलरेडी तैयारी कर रहे होंगे, ठीक है। इसके लिए मैं बहुत माफ़ी चाहूँगा कि मैं उस समय आपके पास नहीं जुड़ पाया, लेकिन अब मैं जुड़ा हूँ तो तब तक आपके साथ जुड़ा रहूँगा जब तक कि आपको मैं सिलेक्शन तक नहीं पहुँचा देता हूँ। तो अब एक बात यहाँ पर आप समझिएगा कि जो मैं सीरीज ये लेकर आया हूँ जिसमें टॉप टेन यानी कि टॉप टेन ट्वेल्व यानी कि जितने भी क्वेश्चन आपको डेली प्रैक्टिस के फॉर्म में मिला करेंगे, जिसको हम प्रैक्टिस सेशन बोलेंगे, तो इसमें आपका क्या होगा कि आप लोग ये देख पाएंगे कि आपकी जो तैयारी है वो किस स्तर पर चल रही है, क्या आप इस तरीके के क्वेश्चन बना पा रहे हैं। और यहाँ पर जो क्वेश्चन लिए जाएंगे वो लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चन लिए जाएंगे, जो लेटेस्ट एग्जाम में आ रहे हैं उन क्वेश्चन को लिया जाएगा, जो कि आपको ऐसे क्वेश्चन होंगे कि मैं ये भी कह सकता हूँ कि प्री लेवल में तो डायरेक्ट ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे सीधे के सीधे। तो आप बिल्कुल भी इस सेशन को मिस नहीं करें, सारे सेशन डेली आपको देखने हैं, टाइमिंग आपकी फिक्स रहेगी, इसी टाइम पर आपके सारे सेशन आएंगे, ठीक है। इसके साथ साथ हम जल्दी ही एक ऐसी सीरीज लेकर आएंगे जहां पर हम अपने उन साथियों को भी जोड़ पाएंगे जो पूरी तरीके से तैयारी करना चाहते हैं, जिन्होंने तैयारी शुरू नहीं की है उनको भी हम लेकर चलेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, पहला क्वेश्चन है। क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, समझिएगा, कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, बहुत लोग जल्दी से इसमें कंफ्यूज होके और आंसर निकाल देते हैं, तो आप समझिएगा। देखो, सबसे पहले ध्यान से, तरीके से, बड़े ही प्यार से क्वेश्चन को पढ़ा करो। हिंदी में, इंग्लिश में, दोनों में ही लिखा हुआ है, ऐसे ही आपको पेपर में भी मिलेगा। आप जिस भाषा में कंफर्टेबल हो उस भाषा में आप क्वेश्चन को पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, एक बार दो बार। क्वेश्चन पढ़ने में समय लग सकता है लेकिन आंसर करने में फिर समय नहीं लगेगा, लेकिन क्वेश्चन को ही अच्छे से नहीं पढ़ोगे तो फिर आंसर में दिक्कत आ जाएगी। तो देखो, क्वेश्चन में कहा गया है आपसे कि the ratio of the cost price, the ratio of the cost price to the mark price of the furniture is three to five. यानी कि यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आ गई कि कॉस्ट प्राइस और मार्क प्राइस का रोज रेशियो है वो कितना दिया गया है, थ्री टू फाइव। आगे लिखा हुआ and the ratio of percentage profit to percentage discount, ठीक है, percentage profit to percentage discount. एक मिनट रुकिएगा जरा। क्वेश्चन लिखा हुआ है the ratio of the cost price to the, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई थी, cost price to the mark price of the furniture is three is to five and ratio of the percentage profit, बात समझिएगा, percentage profit to the percentage discount, percentage discount is five is to three, what is the discount percent. तो सबसे पहले आपके दिमाग में आएगा कि पूछा क्या गया है, पूछा गया what is the discount percent. तो एक चीज़ आप यहाँ पर बहुत अच्छे से जानते हो कि कभी भी अगर डिस्काउंट परसेंट निकालना होता है तो डिस्काउंट परसेंट के लिए हमको डी की जरूरत पड़ती है, यानी कि डिस्काउंट की जरूरत पड़ती है, और ये निकलता किस पे है, मार्क प्राइस पे निकलता है, तो मार्क प्राइस की जरूरत पड़ती है। अब ये किसके बराबर होता है, ये हमेशा बराबर होता है हमारा मार्क प्राइस माइनस के एस पी, इसके बराबर होता है। तो अब बच्चे यहाँ पर एक बात समझ में आ गई कि मार्क प्राइस का रेशियो तो दिया गया है लेकिन सेलिंग प्राइस का रेशियो नहीं दिया गया है। तो अब इसमें हम बात करेंगे कि सेलिंग प्राइस को हम किस तरीके से निकालेंगे। तो देखो अब हम क्वेश्चन में समझते हैं कि सीपी अपॉन एमपी, ठीक है, सीपी अपॉन एमपी कितना दिया गया यहाँ पर, थ्री टू फाइव दिया गया, ठीक है, बात समझ में आई। इस तरीके से यहाँ पर देखिए आप लोग परसेंटेज प्रॉफिट, प्रॉफिट परसेंट और इसके बाद डिस्काउंट परसेंट, इसका रेशियो कितना दिया गया, फाइव इज टू थ्री दिया गया। अब आप एक चीज देखो, प्रॉफिट परसेंट को एक्चुअली में क्या लिख सकते हैं हम लोग, इसको हम लिख सकते हैं प्रॉफिट को परसेंटेज के फॉर्म से कन्वर्ट करते हैं तो पी अपॉन सी पी आता है, तो इसको हम लिख सकते हैं पी अपॉन सी पी और इसको लिख सकते हैं डी अपॉन एम पी, कोई समस्या नहीं इतने में। और ये किसके इक्वल है, फाइव अपॉन थ्री के इक्वल है। अब इसको हम आगे लिखेंगे तो ये लिख जाएगा हमारा P और ये एम पी जो है वो उड़ता हुआ ऊपर चला जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, P into M P upon C P into D, और ये इक्वल टू किसके आ जाएगा, फाइव अपॉन थ्री। अब ये हम क्यों कर रहे हैं, जिससे कि हमको प्रॉफिट और डिस्काउंट जो है इसका रेशियो मिल जाए, क्योंकि जब तक प्रॉफिट और डिस्काउंट का रेशियो नहीं होगा तब तक हम कैसे डिस्काउंट परसेंट निकाल पाएंगे, नहीं निकाल पाएंगे ना। तो इसके लिए हमको प्रॉफिट और डिस्काउंट निकालना है। अब एक बात बताओ कि एमपी और सीपी जब क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो ये इधर चला जाएगा और ये इधर आ जाएगा, तो ये बनेगा हमारा क्या, ये बनेगा profit upon discount is equal to five into C P upon three into M P, ठीक है। अब सीपी की वैल्यू कितनी है थ्री और एमपी की वैल्यू फाइव, तो five into three upon three into five, तो ये कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा फिफ्टीन अपॉन फिफ्टीन। इसको कैंसिल आउट करेंगे तो ये रेशियो कितना बन जाएगा, वन इज टू वन। यानी कि एक बात यहां पर समझ में आ गई कि जो प्रॉफिट और डिस्काउंट है, क्या है हमारा, जो प्रॉफिट है और डिस्काउंट है उसका रेशियो कितना निकल के आ रहा है हमारा, वो हमारा रेशियो निकल कर आ रहा है, हम कलर चेंज कर लेते हैं, वो हमारा रेशियो निकल कर आ रहा है वन इज टू वन। क्लियर हुई इतनी बात आपको? अब देखो, अब इसके बाद हम मेन क्वेश्चन पे आते हैं। तो क्वेश्चन पे आते हैं तो हम इसको सॉल्व करेंगे, तो हम यहाँ लिखेंगे सीपी, हमको जरूरत किसकी है, एसपी की, और हमको एमपी की। एक बात बताओ, सीपी हमको कितना दिया गया है तीन रेशियो, और ये कितना दिया गया है हमको पांच रेशियो। एसपी नहीं पता है, लेकिन इनके बीच का यहाँ पे यहाँ तक जाने के लिए हमको किसकी जरूरत पड़ेगी, प्रॉफिट की, और यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए हमको किसकी जरूरत पड़ेगी, डिस्काउंट की। अब एक बात बताओ, यहाँ से यहाँ तक का टोटल डिफरेंस किसके बराबर हो जाएगा, प्रॉफिट प्लस डिस्काउंट के बराबर। और प्रॉफिट प्लस डिस्काउंट हमारा किसके कितना है, प्रॉफिट प्लस डिस्काउंट हमारा कितना है, दो है। तो एक बात समझ में आ गई कि जो प्रॉफिट और डिस्काउंट है वो टोटल हमारा दो है, वो किस रेशियो में बढ़ जाएगा, वन इस टू वन के रेशियो में, यानी कि सीपी और एमपी के बीच का गैप कितना है दो, वन इस टू वन के रेशियो में बढ़ जाएगा। तो यहाँ भी प्लस वन आ जाएगा और यहाँ माइनस वन आ जाएगा, तो एसपी कितना निकल के आ जाएगा, ये निकल के आ जाएगा फोर। इसमें आपको कोई समस्या नहीं होगी। चाहे तो आप मार्क प्राइस पे एक का डिस्काउंट दो तब भी चार, चाहे कॉस्ट प्राइस में एक जोड़ो तब भी चार। एसपी चार आ गया, क्वेश्चन में कुछ नहीं बचा। सीधा सीधा हमको निकालना क्या है यहाँ पर, डिस्काउंट परसेंट। और जब हम डिस्काउंट परसेंट निकालने के लिए जाएंगे तो ये तो हमारा एक आ गया और यहाँ पर ये हमारा चार आ गया, और एक बटे चार, सॉरी एक बटे पाँच, क्योंकि हमको मार्क प्राइस पे निकालते हैं ना डिस्काउंट, तो ये कितना बन गया हमारा twenty percent. Now this is the right answer for this question. ठीक है, बात समझ में आ गई। तो यहां पर option A will be the right, ये हमारा राइट होगा। क्लियर हुई इतनी बात आपको? चलिए, मतलब कॉन्सेप्ट में इतनी जो मैंने आपको कहानी ये जो समझाई है ना, ये वाली पूरी, ये यहां से यहां तक ये वाली, ये जो आप है ये मेंटली आप कर सकते थे इतनी, ये ये आप मेंटली सॉल्व कर सकते थे, आपके लिए सिर्फ इतना करना था, ये ये जो लिखा हुआ है और इतना। तो ये क्वेश्चन को करने में तीस से चालीस सेकंड से ज़्यादा नहीं लगने वाला। और इस क्वेश्चन को आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए, ये समझ लीजिए कि ये कॉन्सेप्ट आपको पेपर में मिलने ही वाला है। मैं जो पढ़ाऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पढ़ा रहा हूँ, बड़ी मेहनत करके इन क्वेश्चंस को लेकर आ रहा हूँ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन लिखा हुआ है एजेस का है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, कुछ भी नहीं क्वेश्चन के अंदर, लेकिन अगर आप कॉन्सेप्ट समझ गए तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखो टू एन ईयर्स एगो, ये एज नहीं है यहाँ पर, ये एगो है, एगो क्योंकि दो साल पहले। Ratio of Amit age to Inder's age is five is to four, यानी कि अगर मैं बात करूं दो साल पहले की, टू एन माइनस माइनस हमको बताएगा दो साल पहले अमित और इंदर का ratio five is to four. Clear है इतनी बात आपको? अब इसके बाद हम बोलते हैं तथा एन साल पहले, यानी कि ये तो दो एन साल पहले, अब एन साल पहले यानी कि दो एन से अगर हम इधर की तरफ बढ़ें तो एक साल ज़्यादा, या नीचे से बढ़ें अगर हम प्रेजेंट एज से तो एन साल पहले, तो यहाँ भी एन साल पहले माइनस में, यहाँ पर किस किस का, इंद्र और सतीश, यानी कि ऊपर पढ़ लो, N years ago ratio of Inder's age to Satish age, यानी कि सतीश और आ गया यहाँ पर एक सतीश, इंदर और सतीश का रेशियो कितना दिया गया, nine is to seven, nine is to seven, कोई समस्या नहीं। अब इसके बाद क्या बोला गया है कि difference between present age of Amit to Satish, present age is twelve year, find the sum of present ages of all three. अब प्रेजेंट एज की भी जरूरत पड़ेगी, इसका मतलब प्रेजेंट एज यानी कि जीरो, ठीक है। और फिर इसके बाद क्या बोला गया है, three ratio of Amit age to Satish age after N year will be thirteen is to nine. अब एन साल बाद, यानी कि ये प्लस में चल रहा है, वहां माइनस में क्यों चल रहा था, क्योंकि पहले की बात हो रही थी, ठीक है। तो हर जगह एक की दिक्कत आ रही है, यहाँ भी एक का प्रॉब्लम, यहाँ भी एक एक, यानी कि एक एक साल कम होता हुआ चला जा रहा है, या एक एक साल अगर ऊपर से देखें तो एक एक साल ज़्यादा होता हुआ आ रहा है। तो यहाँ पर रेशियो क्या बन रहा है, लास्ट में किस किस का रेशियो बन रहा है, ये अमित का और सतीश का थर्टीन इज टू नाइन, कितना बन रहा है, थर्टीन और इज टू नाइन। बात समझ में आ गई आपको, ठीक है। अब यहां पर कहानी ये आती है कि जब तक हमको सबके रेशियो में भी एक एक का डिफरेंस नहीं मिलेगा या कॉमन डिफरेंस नहीं मिलेगा तब तक ये बात नहीं आएगी, क्योंकि सेम सेम डिफरेंस मिलना चाहिए। अब अगर ये चार है, ये नौ है, तो ये कितने का डिफरेंस है, पाँच का, तो यहाँ भी पाँच का डिफरेंस बनाओ, या फिर हम ऐसा कर सकते हैं, इसमें अगर हम दो का मल्टीप्लाई कर दें, अगर हम इसमें कितने का मल्टीप्लाई कर दें, अगर हम इसमें दो का मल्टीप्लाई कर दें तो हमारा काम कुछ बन सकता है, ठीक है। देखिए अगर मैं यहाँ पर दो का मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये तो बन जाएगा टेन और ये बन जाएगा एट, ठीक है। अब ये एट है तो ये इससे कितना ज़्यादा है, एक, और होना भी कितना चाहिए, एक, तो ये भी कितना गैप होगा, एक गैप होगा, तो ये कितना बन जाएगा, इलेवन। क्लियर है, क्योंकि टू एन से एन तक आए तो एक का प्लस में जा रहा है, तो एक बढ़ गया तो ग्यारह, यहाँ भी नौ। अब यहाँ भी अगर एक बढ़ेगा तो ये कितना बन जाएगा, ट्वेल्व। अब कंडीशन अगर हमारी सही चल रही होगी तो यहाँ भी सेटिस्फाई कर जाएगी, एक बढ़ने पर तेरह, यानी कि हम सही चल रहे हैं, यानी कि नौ में भी अगर एक बढ़ जाएगा तो ये कितना बन जाएगा हमारा दस, और यहाँ भी अगर एक बढ़ जाएगा तो ये कितना बन जाएगा आठ। यानी कि मैं ये कह सकता हूँ कि प्रेजेंट एज का जो रेशियो आ गया निकल के वो आ गया ट्वेल्व, टेन और एट। कितना आ गया, ट्वेल्व, टेन और एट।
अब हमसे कहा यह गया है कि अमित और सतीश, अमित और सतीश की प्रेजेंट एज में जो डिफरेंस है वो 12 का है। तो आप यहां से देखो कि डिफरेंस कितने का बन रहा है, ये 4 का, 4 रेशियो का बन रहा है। तो 4 रेशियो की वैल्यू तो हमको कितनी दी गई है, 4 रेशियो की वैल्यू हमको दी गई है 12 साल। तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, एक की निकल के आ गई 3 साल, 4 से डिवाइड कर देंगे इसको हम, ठीक है। अगर एक रेशियो की 3, अब हमको बोला गया है तो ये बताओ कि इनकी कुल वर्तमान आयु कितनी होगी। तो 12 और 8 कितना होता है, 20 और 10 30। तो 30 रेशियो की वैल्यू यहां पर कितनी बन जाएगी, ये बन जाएगी हमारी 3 इंटू थर्टी, तो नाउ आंसर बिकम्स 90, ठीक है। तो ये हमारा कौन सा हो गया, D option will be the right. Clear हुई बात आपको, समझ में आ रहा है आपको, ठीक है, अच्छे से। चलिए इस तरीके से हम ये क्वेश्चन बहुत लॉजिकल क्वेश्चन था और इसको हम चाहते तो दिमाग में ही सॉल्व कर सकते थे अगर आपको ये लॉजिक समझ में आया है तो। इसी तरीके के जैसे कुछ क्वेश्चन बनते हैं जहां पर आपको घुमा घुमा के दिए जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखो क्वेश्चन है एवरेज का। A student find the average of 5 two digit number. If one number is reverse and the average is taken again, then the average increase by 5 to 5 is to 4. If all 5 digits are consecutive multiple of 4, then find the number which is reversed. एक बात यहां पर सीधी सीधी समझ में आ रही है कि जिस जब भी हमारा एक 5 डिजिट हैं जो 4 के मल्टीपल में है, कॉन्जुगेटिव हैं, अगर उनमें से एक नंबर है उसको हम पलट दें तो इंक्रीज हो जाता है हमारा एवरेज। एक बात बताओ कि इंक्रीज एवरेज तभी होगा कि नंबर पलटने पर ज़्यादा बन जाए। तो देख लो इसमें से पलटने पर ज़्यादा बन कौन सा रहा है। 58 को पलटोगे अगर आप तो ये कितना बनेगा, ये 86 बनेगा। 36 को पलटोगे 63, 74 को पलटोगे 47, तो ये तो हो नहीं सकता। और ये 48 को पलटोगे तो ये तो वाला तो कैंसिल हो गया। अब दूसरी उसने बोला 4 के गुणक हैं, तो 4 का मल्टीपल है क्या ये सारे? अब 3 में चेक कर लो, 58 4 का मल्टीपल नहीं है तो ये भी नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। 36 है क्या? बिल्कुल है, 48 है। अब दो ऑप्शन बचे, अब आप इसमें ऑप्शन उठा लो। अगर मैं 36 लेता हूं, अगर मैं 36 लेता हूं तो 36 का उल्टा हमारा 63 है और दोनों का डिफरेंस हमारा कितना बन रहा है, 27। यानी कि अगर मैं देखूं तो ये फाइव इस टू फोर जो लिखा हुआ है, अगर मैं इसमें ये तो एवरेज बढ़ जाता है इतना, अगर मैं टोटल कहूँ कितना बढ़ जाता है तो 5 से मल्टीप्लाई कर दो तो ये कितना बन जाएगा हमारा 27 बन जाएगा। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि अगर हम नंबर को पलट देंगे, यानी कि उसको अगर हम रिवर्स कर देंगे तो उस कंडीशन में होगा क्या, हमारा जो टोटल डिफरेंस आएगा ना अंकों के जोड़ में, यानी कि उसके जोड़ में जो उसके एडिशन में जो टोटल डिफरेंस आएगा वो 27 का आएगा। तो यहां से हमको एक बात पता चल गई कि उसका जो डिफरेंस होना चाहिए दोनों नंबरों को पलटने पर वो 27 होना चाहिए, जो कि बी में बन रहा है। क्या 48 में ऐसा बनेगा? देख लेते हैं। ये 84 है, इन दोनों का डिफरेंस निकालोगे तो बिल्कुल नहीं बनेगा, साफ पता चल रहा है कि इवन नंबर बनेगा, हमको तो और चाहिए। तो आंसर हमारा कौन सा होगा, बी होगा, 36 will be the right answer. Getting my point dear? Okay, समझ पा रहे होगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है देखिए, a person sold an article. और आपको एक बात बता दूं, जब भी आपकी स्क्रीन पर कोई क्वेश्चन आया करे, अगर वो रिकॉर्डेड वीडियो है, अगर मैं लाइव पढ़ा रहा हूं तब तो मैं टाइमिंग दूंगा आपको, अगर रिकॉर्डेड वीडियो है तो उस कंडीशन में आप उससे वीडियो को पॉज करिए अपनी ईमानदारी के साथ, ठीक है। ये नहीं है कि आराम से लेटे हुए हैं और उस वीडियो को देख रहे हैं, बस देखते जा रहे हैं, ऐसा नहीं। कॉपी पेन उठाइए, पॉज करिए, करने की कोशिश करिए, देन अगर बन रहा है तो ठीक है, अच्छी बात है। कॉन्सेप्ट देख लीजिए कि मैंने किस तरीके से कराया है, अगर आपका अच्छा है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। और फिर आगे वाला क्वेश्चन इसी तरीके से, तो ये पढ़ने का एक तरीका होता है, बाकी तो फिर एक मूवी की तरह देखना होता है, वो सही नहीं है, ठीक है। हम सब लोग जितने भी एजुकेटर हैं या ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं, कितनी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, अच्छे से अच्छा कंटेंट लेकर आते हैं, तो उस चीज़ का यूटिलाइज करिए आप लोग, ठीक। तो देखो, A person sold an article at rupees 1840 and profit incurred will be 12.5% more than and the loss incurred when article is sold at rupees 1500 at what price it should sell to get 20% profit. एक बात सीधी से समझ में आ रही है कि जो भी चीज बन रही है उसमें 20% का प्रॉफिट चाहिए। तो एक बात बताओ, 20% का प्रॉफिट चाहिए, यानी कि 20% का प्रॉफिट का मतलब क्या हुआ कि हमको जो भी हमारी चीज होगी उस पर 20% का प्रॉफिट चाहिए। 20% बराबर क्या होता है, वन अपॉन फाइव होता है। तो उस नंबर में सिक्स अपॉन फाइव का मल्टीप्लाई होना चाहिए, उस नंबर में सिक्स अपॉन फाइव का मल्टीप्लाई होना चाहिए। जैसे कोई भी नंबर है, जैसे 100 है, 100 का मुझे 20% और जोड़ना है उसमें, तो हम इसमें क्या करेंगे, सिक्स अपॉन फाइव लेंगे और उसको जोड़ देंगे, यानी कि हम इसका 120% निकालेंगे, तो ये हमारा कितना बनेगा, 120 बनेगा। बात समझ में आई आपको? तो अब यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आ रही है कि ऊपर हमारा मल्टीपल इसमें एक 3 का है, ये 3 का मल्टीपल क्या कटेगा किसी से? नहीं कटेगा। तो उस ऑप्शन के अंदर 3 का मल्टीपल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? बिल्कुल होना चाहिए। अगर 3 का मल्टीपल होना चाहिए उसके अंदर, तो 3 की डिविजिबिलिटी क्या कहती है कि उसके नंबर्स का एडिशन अगर 3 से डिवाइड हो रहा है तो वो नंबर हमारा 3 से पूरी तरीके से डिविजिबल हो जाएगा। क्लियर हो रही इतनी बात आपको? ठीक है, ऑप्शन पे आ जाओ। 9 9 और 2, ये हो रहा है डिवाइड, ये हो रहा है डिवाइड। 9 9 4 5 ये नहीं हो रहा है, 9 9 5 6 ये हो रहा है, 9 9 ये नहीं हो रहा है, ये तो एनओटी। यानी कि एक बात समझ में आ गई, या तो ऑप्शन ए होगा या ऑप्शन सी होगा। क्लियर हुई बात आपको? या तो ऑप्शन ए होगा या ऑप्शन सी होगा। अब एक चीज और समझ लो यहां पर कि 6 में क्या है, 2 का भी मल्टीपल है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो मल्टीपल होगा, जो नंबर बनेगा वो क्या बनेगा हमारा, इवन बनेगा, ना कि ऑड बनेगा। तो इवन बनेगा तो ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शन हमारा कौन सा होगा, ये। तो अगर थोड़ी सी रिस्क लेने की दम रखते हो ना अपने अंदर, तो ये अगर आपके पास समय कम है तो ये आंसर आ गया आपका, लेकिन प्रॉपर भी कर सकते हो, वो भी देख लो। देखो क्वेश्चन में कहा गया है कि एक आर्टिकल को अगर हम 1840 रुपए में बेचते हैं, एक आर्टिकल को अगर हम 1840 में बेचते हैं, ठीक है, ये सीपी है, और एक बार हम उसे बेचते हैं 1500 में, एक बार हम उसे बेचते हैं 1500, एक बार तो मैं 1840 में बेचते हैं, एक बार बेचते हैं 1500 में। जब 1840 में बेचते हैं तब प्रॉफिट होगा, 1500 में बेचते हैं तब हमारा क्या होगा, हानि होगी, यानी कि लॉस होगा। ये तो सिंपल सी बात समझ में आती है, कम में बेचेंगे तो लॉस होगा। लेकिन उसने कहा यह है कि 1500 में बेचने पर होने वाली हानि से लाभ 12.5% क्या है, ज्यादा है, मोर है, ठीक है, मोर है। तो अब 12.5% इक्वल टू कितना होता है, तो 12.5% इक्वल टू होता है वन अपॉन एट। ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको पता नहीं है तो मेरा परसेंटेज वाला बेसिक वाला वीडियो देख लो, जो कि आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। अब यहाँ पर देखो, तो अगर हानि हमारी 8 की हो रही होगी तो ये 9 की हो रही होगा लाभ, क्योंकि उसने क्या बोला, हानि से 12.5% मोर है। तो अगर हानि 8 की हो रही होगी तो लाभ कितने का हो रहा होगा, 9 का हो रहा होगा। तो ये बताओ कि इस इन दोनों के बीच का गैप किस रेशियो में बढ़ जाएगा, नाइन इस टू एट के रेशियो में। तो इन दोनों के बीच का गैप है कितना, 1500 और 840 यानी कि 340 है, और 340 को जब आप इस रेशियो में बांटोगे तो ये हमारा कितना बनेगा, करके देख लेते हैं। 8 और 9 कितना होता है, 17। 17 रेशियो की वैल्यू कितनी दी गई है, 340। एक रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 20, ठीक है। तो 9 रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 180, और 8 रेशियो की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 160। क्लियर है। तो यहां पर तो आ गया 160 और यहां आ गया 180। अब मुझे सीपी निकालना है भाई, तो सीपी निकालने के लिए अगर हमको 160 का लॉस हो रहा है तो लॉस को अगर 1500 में जोड़ दोगे तो हम सीपी के पास पहुंचेंगे कि नहीं, क्रय मूल्य के पास पहुंच जाएंगे कि नहीं। तो 1500 में या तो 160 जोड़ दो या 1840 में से 180 घटा दो, दोनों ही कंडीशन से हमारा क्रय मूल्य निकल कर आ जाएगा। तो 1500 में अगर 160 जोड़ देंगे तो ये बनेगा 1660। अब ये 1660 हमारा क्या निकल के आ गया, ये सीपी। लेकिन इस पे भी हमको क्या चाहिए, 20% का प्रॉफिट चाहिए। 20% का प्रॉफिट चाहिए तो हम 1660 का क्या निकाल देंगे, 1660 का हम निकाल देंगे 120%। तो 120% की बात क्या आ गई, वही तो आ गई सिक्स अपॉन फाइव, यही तो आ गई सिक्स अपॉन फाइव। तो आपको समझाने के लिए मैंने ऐसे लिख दिया, तो जीरो से ये जीरो भी उड़ा दो। अब देखो तो बारह छिंग बहत्तर दो सेवन कैरी, बारह छिंग बहत्तर और सात कितना हो जाएगा नाइन, ठीक है। और बारह और बारह में इसको सेवन को जोड़ दोगे तो कितना हो जाएगा नाइन। तो आंसर कितना आ गया वन नाइन नाइन टू।
जो चीज़ मैंने सिर्फ दो सेकंड में निकाल दी उस चीज़ को आप दस, पंद्रह, बीस, तीस सेकंड में भी निकाल सकते हो। यहाँ पर आपकी श्योरिटी हो जाएगी हंड्रेड परसेंट। वहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा कि क्यों एन ओ टी बी आंसर आपको एक दिया गया है। क्लियर हो रही बात समझ को? आपको तरीके समझ में आ रहे हैं? ये वही सारे तरीके हैं जिनको हमको पेपर के अंदर यूज करना है और बड़े आसानी से हमको क्या निकाल देना है, आंसर निकाल देना है। क्लियर हो रही है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन लिखा हुआ है, if ratio of length, breadth and height of a cuboid is one is to two is to three and its area is eighty eight centimetre square, then find the volume of cube having edge length equal to the breadth of the cuboid. देखो सबसे पहले तो हमको निकालना क्या है, क्यूब का वॉल्यूम। तो एक चीज याद रखो कि वॉल्यूम अगर हमको निकालना है, वॉल्यूम अगर हमको क्यूब का निकालना है, क्यूब का, तो वो हमारा कितना होता है, ए क्यूब, यानी कि साइड का क्यूब। कितना होता है, साइड का क्यूब। भाई इसके लिए साइड चाहिए, तो साइड के लिए हमको क्या चाहिए, हमको चाहिए किसकी वैल्यू, ब्रेथ की वैल्यू। तो ब्रेथ की अगर हमको वैल्यू चाहिए तो ब्रेथ की वैल्यू कहाँ से निकलेगी, ऊपर वाला सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखो हमको गिवन है क्या, two L B B H plus H L equal to eighty eight centimetre square. Clear हुई? अब यहाँ पर टू यहीं रहने दो, एल कितनी वैल्यू दी गई है हमको, इसको हम क्या लिखेंगे, रेशियो है ना ये रेशियो। तो अगर मैं यहाँ से इस रेशियो को ऐसे लिखना चाहूँ तो हम ऐसे लिख सकते हैं ना, एल इक्वल टू एक्स और यहाँ पर b equal to two x और यहाँ पर h equal to three x. ठीक है, अब देखो तो यहाँ पर देखो, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कितना बनेगा, two x square, L into B का, तो इसको हम डायरेक्ट लिख देते हैं टू एक्स स्क्वायर, और बी और एच का कितना बनेगा, सिक्स एक्स स्क्वायर, इसको हम डायरेक्ट लिख देते हैं सिक्स एक्स स्क्वायर, और एच और एल का कितना बनेगा हमारा थ्री एक्स स्क्वायर, तो इसको भी हम डायरेक्ट लिख देते हैं three x square equal to हमारा कितना बनेगा एट्टी एट सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ से इसको जोड़ दो तो छः और तीन नौ और दो ग्यारह और दो तेरह, यहाँ से अगर मैं देखूँ तो छः और तीन नौ और दो ग्यारह और इंटू दो तो twenty two x square equal to eighty eight, तो x square equal to four, तो एक्स इक्वल टू टू। ये बात आपको समझ में आई होगी, यानी कि एक्स की वैल्यू टू आ गई। अब हमसे उसने क्या कहा है कि जो लेंथ है किसकी, क्यूब की, वो इक्वल है किसके, वो ब्रेथ के इक्वल है। तो b इक्वल टू हम निकाल देते हैं, तो b इक्वल टू हमारा निकल के आ जाएगा टू इंटू टू यानी कि फोर। क्लियर हुई बात? अब ये फोर हमारा किसके बराबर आ गया, ए के बराबर आ गया।
ये ए के बराबर आ गया, बस रख दो यहाँ पर। तो एक क्यूब है तो एक क्यूब यानी कि फोर क्यूब, और फोर क्यूब का मतलब होता है सिक्सटी फोर सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि हम वॉल्यूम निकालते हैं तो ये क्यूब में बनता है, एरिया निकालते हैं तो स्क्वायर में बनता है। Now 64 centimetre cube will be the right answer of this question. तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि किस तरीके से करने हैं। ये मेंसुरेशन का क्वेश्चन था जो कि हमारे बैंकिंग में भी आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन में कहा गया है कि ए और बी का आज से 10 साल पहले जब शादी हुई थी तब आयु का अनुपात पांच अनुपात चार था, यानी कि A and B got married ten year ago at the time ratio of their ages was five is to four. Ratio of present age of A and B is seven is to six. ठीक है, अब देखो जब इनकी शादी हुई थी तब ए और बी का, यहां लिख देते हैं, तब ए और बी का, ए और बी इनका 10 साल पहले की बात करते हैं, माइनस यानी कि पहले, तब रेशियो था फाइव इज टू फोर, और आज के टाइम पे यानी कि जीरो, जीरो का मतलब प्रेजेंट, यानी कि आज के टाइम पे इनका रेशियो कितना हो रहा है, ये हो रहा है सेवन इज टू सिक्स। ये बताओ कि 10 साल पहले और 10 साल, जब ये 10-10 साल दोनों लोग बड़े होंगे तो दोनों में ही बराबर बराबर गैप आया होगा, तो इन दोनों के बीच में गैप कितना होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। तो देख, तो इन दोनों में गैप कितने का होना चाहिए, बराबर ही होना चाहिए। तो देखते हैं इन, इसका गैप देखो, इसका गैप कितने का है, दो का, प्लस दो, इसका गैप कितने का है, प्लस दो। ओरिजिनल में ये गैप होना कितने का चाहिए था, दस का, तो इसमें, इसमें ओरिजिनल गैप दस का होना चाहिए था। तो हम कह सकते हैं कि दो रेशियो की वैल्यू कितनी दी गई है, दस, तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी आ गई, पांच, तो इसका मतलब ये कितना आ गया, पैंतीस, और ये कितना आ गया, तीस। यानी कि हमको पता चल गया कि आज के टाइम पर जो ए है वो पैंतीस साल का है और बी है वो तीस साल का है। इतनी बात आपको समझ में आई होगी। अब एक बात बताओ कि दस साल पहले अगर शादी हुई है तो मैक्सिमम बच्चे की जो एज हो सकती है वो कितनी हो सकती है, नौ साल हो सकती है। मैक्सिमम जो बच्चे की एज हो सकती है वो कितनी हो सकती है, नौ साल हो सकती है अगर दस साल पहले शादी हुई है। कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। अब यहां पर देखो, अगर मैं देखूं तो हमको यहां पर दिया गया है क्या कि ट्रिपलेट, यानी कि ये देखो ट्रिपलेट, ट्विन और इसके अलावा सिक्स्थ एंड सेवंथ, यानी कि इनके तीन बच्चे हुए एक साथ, फिर ट्विन हुए, फिर सिक्स्थ और सेवंथ, ठीक है। इनका रेशियो है four is to three is to two is to one, यहाँ पर वन लगना रह गया है, लगा लेना क्योंकि यहाँ लगा हुआ है। तो देखो अब मैं यहाँ पर देखता हूँ तो ट्रिपलेट को टी लिख देते हैं, ट्रिपलेट, ट्रिपलेट, Double twin, twin, sixth, sixth, seven, seventh. इनका जो रेशियो है वो है फोर थ्री टू वन। एक बात बताओ यहाँ पर अगर मैं ट्रिपलेट यानी कि सबसे पहले ट्रिपलेट बच्चे हुए, यानी कि अगर ट्रिपलेट वाले तीनों बच्चों की मैक्सिमम एज को चार मान लूं तो क्या वो अधिकतम कुल आयु बता पाएंगे? नहीं, क्योंकि दस साल पहले शादी हुई थी। तो इसका रेशियो को डबल कर दो। अगर मैं इस रेशियो को डबल कर दूं यहाँ से, अगर मैं इस रेशियो को यहाँ से क्या कर दूं, डबल कर दूं, तो ये रेशियो बन जाएगा एट सिक्स, ये फोर, ये टू। अब एक बात बताओ कि अगर मैं इसकी आठ है, अगर मैं इसको ट्रिपल करता तो ये चार तीन बारह हो जाता, तो हमारी मैक्सिमम बच्चे की एज बारह तो हो नहीं सकती है। क्यों? क्योंकि नौ ही साल हो सकती है, दस साल पहले तो शादी हुई थी, तो आठ साल ही यहाँ पर लेके चलेंगे। तो एक बात समझ में आ गई कि इनका जो ट्रिपलेट जो बच्चे हुए हैं उन, उनकी मैक्सिमम एज आठ साल है, ट्विन वालों की छः साल है, और जो सिक्स्थ नंबर का है वो भी चार साल का है, सेवन्थ नंबर का है वो दो साल का है। अब देखो टोटल एज, तो ये तीन बच्चे हैं तो इनमें तीन का मल्टीप्लाई किया तो इनकी टोटल एज हो गई चौबीस। ये दो हैं तो इसमें दो का मल्टीप्लाई किया तो ये कितनी हो गए ट्वेल्व। ये एक है तो इसमें एक का मल्टीप्लाई किया तो ये कितना हो गया चार। ये एक है इसमें एक का मल्टीप्लाई किया तो ये कितना हो गया दो। इसको ऐड कर दो तो बच्चों की कुल एज हमारी हो गई चौबीस और बारह, कितनी हो गई चौबीस और बारह छत्तीस, जो चार चालीस और दो बयालीस, फोर्टी टू। और इसके अलावा अगर मैं टोटल एज की बात करूं, टोटल एज ऑफ फैमिली, तो वो हो जाएगी हमारी फोर्टी टू प्लस थर्टी फाइव और थर्टी सिक्सटी फाइव, यानी कि इसको अगर मैं देखूं तो छः और चार दस और ये कितना हो गया एक सौ सात, यानी कि now one zero seven will be the right answer of this question. ये बात आपको समझ में आई होगी यहाँ पर कि टोटल आयु हमारी एक सौ सात होगी, तो now option B will be the right answer. Getting my point dear? समझ में आ रहा होगा किस तरीके से लॉजिक लगाना है, किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं पेपरों में और किस तरीके से सॉल्व करना है उनको, आप लोग समझ पा रहे होगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन लिखा हुआ है, ए ने एक व्यापार में छह हजार रुपए चार महीने के लिए निवेश किए। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये क्वेश्चन, मैं आपको इसमें ऐसा बढ़िया लॉजिक बताऊंगा जिसमें क्या होगा विदाउट पेन भी आप क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे और बहुत आता है ऐसा क्वेश्चन। ए ने एक व्यापार में छह हजार रुपए चार महीने के लिए निवेश किए। A invest rupees six thousand for four months and add more rupees four thousand to his investment after four months. Invest rupees eight thousand for a year. B invest rupees, यहां पर बी लगा लेना, सॉरी भाई थोड़ा सा हो जाता है टाइपिंग करने में। B invest rupees eight thousand for a year. A run the business so he gets twenty percent of total profit as bonus. Remaining profit is divided into both. If B's profit share is rupees twenty-four thousand, then total amount of money he gets after a year. Question बहुत बढ़िया है, समझिए।
पहले आपको डिटेल समझा देते हैं। डिटेल ये कह रहा है कि मुझे पता है कि प्रॉफिट का जो रेशियो होता है, ratio of profit, ratio of profit ये डिपेंड करता है सी इंटू टी पे। तो अगर मैं ए की बात करूं और बी की बात करूं तो सबसे पहले ए ने रुपए कितने लगाए, 6000। कितने टाइम के लिए लगाए, 4 महीने के लिए। फिर इसमें 4000 और जुड़ गए तो यानी कि 10,000। ये कितने के लिए लगाए, बाकी बचे हुए 8 महीने के लिए। बी ने कितने रुपए लगाए, 8000 रुपए लगाए बी ने, और 8000 रुपए पूरे ही इसने कितने साल के लिए लगाए, 12 साल के लिए। अगर मैं इसका रेशियो निकालने के लिए जाऊं तो यहां से देखो ये 3 जीरो यहां से कैंसिल आउट, ये 3 जीरो यहां से कैंसिल आउट, ये 3 जीरो यहां से कैंसिल आउट, तो यहां से बनेगा 24, यहां से बनेगा 80 और यहां से बनेगा 96। यहां तक बात समझ में आई होगी। अगर मैं इसको देखूं तो ये बनेगा 104 और ये बनेगा हमारा 96। अगर मैं 8 से कैंसिल करूं तो ये एक बार जाएगा और ये 3 बार जाएगा, और ये 8 से करूं तो ये एक बार जाएगा, 2 बार जाएगा। नाउ मुझे पता चल गया कि प्रॉफिट का जो रेशियो है, प्रॉफिट का जो रेशियो है वो कितना निकल कर आया, थर्टीन इज टू ट्वेल्व। क्लियर हुई बात आपको? यानी कि उनका जो रेशियो बटना चाहिए था, उनको एक्चुअल में रुपए मिलना चाहिए था, वो थर्टीन इज टू ट्वेल्व के रेशियो में मिलना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या क्वेश्चन के अंदर? क्वेश्चन के अंदर ये हुआ कि ए जो है वो एक्टिव पार्टनर है, यानी कि वो कुछ काम भी देखता है, इसके लिए वो 20% टोटल प्रॉफिट का सेपरेट लेता है, उसके बाद बचे हुए का वो प्रॉफिट के रेशियो में डिवाइड करता है। तो देखो ए क्या करता है हमारा, देखते हैं ए क्या करता है। ए यहां पर सबसे पहले इसकी हम देखो, ए है ये, वो 20% लेता है टोटल प्रॉफिट का, तो 20% इक्वल टू कितना हुआ, वन अपॉन फाइव। अगर टोटल प्रॉफिट 5 है तो वो एक ले लेता है, एस इनकम या बोनस कुछ भी लिख लो, ठीक है। लेकिन अब अगर इसको मिल गया तो रिमेनिंग कितना बचा, तो रिमेनिंग 4 बचा, और ये 4 किस रेशियो में बढ़ जाएगा, ए और बी में, ये ए को मिलेगा और यहाँ बी को मिलेगा। ये किस रेशियो में मिलेगा, ये ये मिलेगा थर्टीन इज टू ट्वेल्व रेशियो में। क्लियर हुई? अब 4 को थर्टीन इज टू ट्वेल्व रेशियो में बांटना यानी कि डिफिकल्ट, तो इसको हम अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं ना। 13 और 12 कितना होता है, 25, तो 4 का 25 से डिवाइड करेंगे तो कैंसिल आउट होगा नहीं, तो मैं यहाँ 25 का मल्टीप्लाई कर देता हूँ अपनी कैलकुलेशन को ईजी बनाने के लिए। तो यहाँ भी 25 का कर देते हैं, तो यहाँ भी 25 का कर देते हैं, यानी कि हमको पता चल गया कि अगर इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं वन अपॉन फाइव को, कोई समस्या नहीं। अगर टोटल प्रॉफिट ये है तो ये ए को मिलता है, ए, ठीक है, इनकम क्लियर हुई। और इसके बाद बचता कितना है ये, तो ये इस रेशियो में डिवाइड होता है, तो ये कितना कितना मिल जाएगा इसको। अगर हम 100 को थर्टीन इस टू ट्वेल्व के रेशियो में डिवाइड करेंगे तो ये मिलेगा 52 इसको मिलेगा और ये 48 मिलेगा। क्लियर हुई बात आपको। अब यहाँ पर ए को ऑलरेडी यहाँ पर 25 मिल रहा है और यहाँ पर इतना, तो 25 और मिल गया इसको, तो टोटल कितना हो गया ये 77। और बी को कितना मिला 48। और उसने हमको दिया है कि बी का शेयर कितना है 24,000, तो 48 की वैल्यू हमको गिवन है, कितनी है ये 24,000। तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी आ जाएगी 24,000 डिवाइडेड बाय 48, दो यानी कि 500। तो यहां पर 77 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 77 इंटू 500, यानी कि कितना हो जाएगा 53800, यानी कि 38,500 will be the right answer of this question. आप लोगों को समझ में आया होगा, तो option B will be right answer. Clear है, गॉट इट? ठीक है, समझ में आ रहा है आपको ये चीजें कितने आसानी तरीके से। ये भी कोई ऐसा लॉन्ग मेथड नहीं है, ये भी बहुत बढ़िया मेथड है। लेकिन अब इससे भी शॉर्ट मेथड देखते हैं हम लोग, ठीक है। इससे भी शॉर्ट शॉर्ट हमारा क्या होगा, देखिए इसको मैं हटा देता हूं। हमको कहा यह गया है कि इनका अगर हमने रेशियो जब निकाला था, फाइनल प्रॉफिट का ratio, profit ratio, profit ratio जब हमने फाइनल निकाला था तो वो हमारा निकल के आया था थर्टीन इस टू ट्वेल्व, ठीक है, ए का और बी का। इसको हम 130 और 120 भी कर सकते हैं। एक बात बताओ कि जब 20% वह देखभाली का ले रहा है, यहां पर ए भी कहता मैं भी 20% ले रहा हूं, तो कोई रेशियो पे फर्क पड़ता नहीं, लेकिन बी ने 20%, अगर ए 20% एक्स्ट्रा ले रहा है तो इसका मतलब लॉस किसको हो रहा है, बी को लॉस हो रहा है, फायदा किसको हो रहा है, ए को। तो एक्चुअल में ये इसका 20% ले रहा है, तो 120 का 20% कितना होगा, 24। तो कहने का मतलब ये हुआ कि इसको तो 24 का फायदा हो गया और इसको 24 का लॉस हो गया। तो नया जो रेशियो बना वो कितना बन गया 154, और इसका कितना बन गया 96। ये रेशियो बनेगा प्रॉफिट का न्यू वाला, जिसमें उसका डिस्ट्रीब्यूशन होगा। अब यहां पर जो 96 है ना, इसकी वैल्यू हमको दी गई है, 154 की निकालनी है, तो 96 की वैल्यू कितनी दी गई है आपको, 24,000।
तो एक रेशियो की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पर, चौबीस हजार डिवाइडेड बाय नाइन्टी सिक्स। कितने से जाएगा ये, चार से चला जाएगा, और एक हज़ार को चार से कर दोगे डिवाइड तो दो सौ पचास आ जाएगा। तो यहाँ से हम वन फिफ्टी फोर रेशियो की वैल्यू अगर मैं निकालने जाऊं तो ये कितना हो जाएगा, टू फिफ्टी इंटू वन फिफ्टी फोर, और इसको अगर मैं निकालूं टू फिफ्टी इंटू वन फिफ्टी फोर तो इसका मल्टीप्लाई करता हूं तो ये हमारा कितना बनेगा, पच्चीस चार सौ जीरो दस कैरी पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस और दस एक सौ पैंतीस पाँच, ठीक है, थर्टीन कैरी पच्चीस और थर्टीन में थर्टी एट और एक जीरो, यानी कि ये हमारा आंसर आ गया thirty eight thousand five hundred will be the right answer. आपने देखा कितनी जल्दी से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया, बहुत शानदार तरीका था, आप लोगों को समझ में आ गया होगा, शॉर्ट मेथड था। और ये क्वेश्चन, इस तरीके के क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं पेपरों में, प्री में तो बहुत पूछे जाते हैं, और इस तरीके से आप बहुत ईजी तरीके से इनको सॉल्व कर सकते हो माइंड कैलकुलेशन के। अच्छा, एक और था इसमें, इतना भी नहीं करना था, आप यहीं से देखते कि हमको एक ही पूछी गई है ना बात, तो एक सौ चौवन ग्यारह का मल्टीपल है कि नहीं, और जब एक सौ चौवन ग्यारह का मल्टीपल है तो इसमें ऑप्शन में ग्यारह का मल्टीपल तो होगा ही होगा। सिर्फ एक ही ऑप्शन है ये वाला जो इलेवन का मल्टीपल है, तो now we will be the right answer. आप देखते ही इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन दिया गया है, ऋषभ ए और बी को बराबर धनराशि एक ही ब्याज दर पर उधार देता है। ए को दी गई धनराशि साधारण ब्याज की दर से चार वर्ष में ही मूल धनराशि का दो गुना, यानी कि ए क्या करता है, एक ऋषभ भाई साहब हैं वो ए और बी दोनों लोगों को, ए को भी और बी को बराबर बराबर धनराशि देते हैं, लेकिन जो ए को वो धनराशि देते हैं ना, ए को वो देते हैं, मान लो उन्होंने एक रुपए दिया ए को, तो वो क्या होता है, दो रुपए बन जाता है। तो ऐसा ही यहाँ पर कितना कमा लेते हैं वो, तो ऐसा ही कमा लेते हैं यहाँ पर एक रुपए। और ये टाइम कितना लगता है इतना करने में, चार साल। तो यहाँ से हम रेट निकाल सकते हैं बड़ी ईजी। अब रेट हमको निकालना है तो कैसे निकालेंगे हम रेट, सीधा सीधा हमारा रेट निकालने का फंडा होगा यहाँ पर क्या कि ऊपर ऐसा ही रहेगा, बाकी सब नीचे रहेगा, फोर इंटू वन और परसेंटेज के लिए हंड्रेड का मल्टीप्लाई, now twenty five percent इसकी रेट होगी। तो इसकी रेट मुझे पता चल गई ट्वेंटी फाइव परसेंट होगी। क्लियर हुई इतनी बात आपको, यानी कि मैंने इतना सॉल्व करके ये निकाल लिया कि इसकी रेट होगी वो ट्वेंटी फाइव परसेंट होगी। अब आगे क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं, ठीक है। अब उसने ये कहा कि चार वर्ष आगे पढ़ते हैं तो उसने ये कहा कि ऋषभ ने बी को पहले दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज तथा अगले दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर उधार दिया था। पहले दो वर्ष के लिए उसने चक्रवृद्धि ब्याज पर, अगले दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज पर उधार दिया था। यदि चार वर्ष बाद ए और बी की धनराशि का अंतर सत्ताईस सौ पचास हो तो ऋषभ ने प्रत्येक को कितना धन दिया। अब मैं मान लेता हूं कि अगर मैं इसकी धनराशि पी है तो ये कितनी हो गई टू पी, टू पी, यानी कि ए को तो टू पी मिल गया, ठीक है, ए को कितना मिल गया, ए को तो मिल गया टू पी, ठीक है, बात समझिएगा, ए को मिल गया यहां पर टू पी ये। अब मैं बात करता हूं बी की। अगर मैं बी की बात करूं तो देखिए, अगर मैं बी की बात करूं तो मैं इसको हटा देता हूं, इसको भी हटा देता हूं, ये आप समझ गए। यहां पर मैंने देखा तो ये ए को और रेट हमारी कितनी मिल गई हमको, 25% मिल गई। यहां तक आपको कोई समस्या नहीं होगी। अब मैं बात करता हूं बी की। अगर मैं बी की बात करूं यहां पर तो बी को आप देखिएगा, बी को सबसे पहले दो वर्ष के लिए उसने चक्रवृद्धि ब्याज पर दिया। तो चक्रवृद्धि ब्याज क्या करता है, ब्याज में ब्याज को जोड़ता जाता है। तो चक्रवृद्धि ब्याज के लिए जब उसने दिया तो मान लेते हैं पी धन था, 25% की रेट से देगा तो पहली साल उसे मिलेगा फाइव अपॉन फोर, फिर मिलेगा फाइव अपॉन फोर, फिर प्लस, अब उसने अगले दो वर्ष के लिए साधारण ब्याज पे दे दिया तो पी को अगले दो वर्ष के लिए टू, रेट कितनी है हमारी 25%, ठीक, अब 25% को हटाओगे तो नीचे 100 आ जाएगा, ये 100 आ गया, कैंसिल करोगे इसको तो 4 बनेगा, 2 बनेगा। ये दो साल के लिए दिया, यहां भी दो साल के लिए दिया, तो ये टोटल कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा twenty five P upon sixteen plus P upon two, ठीक है, ये बात समझ में आ गई आपको। अब एक चीज देखो यहां पर कि सबसे पहले उसने कितना दिया, उसने दो साल के लिए 25% की रेट से दिया, तो वो कितना हो गया P into five upon four into five upon four plus, अब उसने क्या दिया, अगले दो साल के लिए उसने किस पे दे दिया, अगले दो साल के लिए उसने दे दिया साधारण ब्याज पे। तो धन तो पी है, धन तो पी है ना स्टार्टिंग का, तो अब उस पे जब दिया तो इतना बना। लेकिन अब बात बड़े ध्यान से समझिएगा, यहां पर कहना क्या चाह रहा हूं उस चीज को समझो कि जब आपने किसी को सौ रुपए लिए, आपने उस पर क्या किया 25% से, यानी कि फाइव अपॉन फोर से और फाइव अपॉन फोर से, मतलब मान लेते हैं एक सौ साठ रुपये आपने किसी को दिए, तो इससे वो कितना आपको रुपए दे देगा, सोलह से ये कैंसिल किया तो दस, दो सौ पचास रुपये। तो अब ये दो सौ पचास रुपये प्रिंसिपल की तरह काम करेगा। अब ये दो सौ पचास रुपये किसकी तरह काम करेगा, प्रिंसिपल की तरह काम करेगा। तो अब क्या होगा, इसमें हमारा क्या जुड़ जाएगा, इंटरेस्ट जुड़ जाएगा। तो अब इसमें हमारा, अब इस दो सौ पचास की बात करेंगे इंटरेस्ट लेने की, तो यहां पर ये जो पी ना आते हुए यहां पर कितना आएगा, पच्चीस अपॉन सोलह आएगा। कितना आएगा, पच्चीस अपॉन सोलह, ठीक है। तो पच्चीस यहां भी आ जाएगा और ये सोलह दूनी बत्तीस आ जाएगा।
तो ये कितना बन जाएगा हमारा टोटल सॉल्व करने पर seventy five P upon thirty two. यानी कि एक बात समझ में आ गई कि यहाँ से तो धन हमको टू पी मिल रहा है और यहाँ से धन हमको seventy five P upon thirty two मिल रहा है। क्लियर हुई बात आपको? अब इन दोनों का जो डिफरेंस दिया गया है वो हमको सत्ताईस सौ पचास दिया गया है, तो हमको सीधा सीधा पी की वैल्यू बता देनी है कि उसने उसको कितना धन दिया प्रत्येक को। तो अब देखो सिंपल हो गया, अब तो seventy five P upon thirty two minus two P, इसकी वैल्यू हमको कितनी दी गई है टू सेवन फाइव जीरो। अब यहाँ से देखो इसको सॉल्व कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा हमारा, नीचे थर्टी टू आ जाएगा, ऊपर हो जाएगा सेवेंटी फाइव पी और माइनस ये कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर पी और ये कितना आ गया टू सेवन फाइव जीरो। यहाँ से अगर मैं इसको देखूं तो ये कितना बन जाएगा हमारा सिक्स और five eleven, eleven P equal to two seven five zero into thirty two. Eleven से इसको कैंसिल आउट करो तो ये टू और फाइव और जीरो, तो ये बन जाएगा दो सौ पचास मल्टीप्लाई बाई थर्टी टू, ये कितना बन जाएगा जीरो, पच्चीस का दो में करेंगे तो जीरो, पाँच कैरी बचेगा, पच्चीस तीन पचहत्तर और आठ, यानी कि आठ हज़ार रुपये हमारा क्या निकल के आ जाएगा, आंसर निकल के आ जाएगा, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, यानी कि वो आठ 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 हज़ार रुपये दोनों को उधार देगा। क्लियर हुई बात आपको? बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, लॉजिकल क्वेश्चन था। ये चीज़ जो समझने वाली थी वो ये थी, मैं समझने वाली ये पॉइंट, ये पच्चीस अपॉन सोलह क्यों आया, क्योंकि चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है हमारा जो ब्याज होता है वो भी हमारा किसमें, प्रिंसिपल में ऐड हो जाता है, तो वही तो हमारा प्रिंसिपल की तरह काम करेगा अगले किसके लिए, दो वर्ष के साधारण ब्याज के लिए। ठीक है, चलिए ओके, समझ में आया। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दो वस्तुओं की कीमत का अनुपात फोर इस टू फाइव है। यदि पहली वस्तु की कीमत को एक्स परसेंट बढ़ा दिया जाता है तथा दूसरी वस्तु की कीमत को तीस परसेंट कम कर दिया जाता है, तब नया अनुपात टेन इस टू सेवन प्राप्त होता है एक्स का। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो लॉजिकल क्वेश्चन है, कुछ नहीं है। यानी कि दो वस्तुएं हैं, यानी कि फर्स्ट और सेकंड, इनका रेशियो है वो फोर और फाइव है। मैं इसको फोर्टी और फिफ्टी कर दूं, कोई समस्या नहीं, जिससे आसान हो जाता है। इसने बोला यदि पहली वस्तु की कीमत को एक्स परसेंट बढ़ा दिया जाता है, मुझे नहीं पता कितना बढ़ा रहे हैं, दूसरी वस्तु की कीमत को तीस परसेंट कम कर दिया जाता है, तो इसको अगर मैं तीस परसेंट इसका कम कर दूं तो पचास का तीस परसेंट कम करूं तो पचास का तीस परसेंट कितना निकलेगा, पचास का तीस परसेंट पंद्रह, तो पंद्रह कम कर दो इसमें से तो कितना बनेगा थर्टी फाइव। तो एक बात बताओ, ये थर्टी फाइव बनेगा और यहाँ पर कितना बनेगा ये नहीं पता, लेकिन ये जो रेशियो बन रहा है वो टेन इस टू सेवन बन रहा है। अब रेशियो तो सात की वैल्यू कितनी है पैंतीस, ये कितना टाइम्स है पाँच टाइम्स, तो ये भी कितने टाइम्स हो जाएगी पाँच टाइम्स हो जाएगी, तो ये कितनी बन जाएगी पचास।
तो 40 का कितना बन जाती है, 50, यानी कि 10 बढ़ जाती है कितने पर, 40 पर, और वन बाई फोर कितना हो जाता है, 25%। तो इनका हमको पता चल गया कि ये कितना बढ़ जाती है। तो ये जो हमारी जो एक्स परसेंट बढ़ा दिया जाता है, इसका मतलब क्या हुआ, 25% बढ़ा दिया जाता है। Now A option will be the right option of this question. ठीक है, बात समझ में आ गई आपको, समझ में आया होगा, क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखो, the ratio of CP and FP of an article 8 is to 15, while the ratio of profit percent and discount percent is 25 is to 24, find the difference between profit percent and discount percent. पहला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन एकदम सेम क्वेश्चन है, कोई भी अंतर नहीं है। मैं उम्मीद करूंगा कि इस क्वेश्चन को आप कमेंट में जरूर बताएंगे, सभी लोग बताएंगे, और इस सेशन को आप लोगों ने बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा। और अगर आपको ये पसंद में आया, पसंद आया है तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि अब ये सीरीज कंटिन्यू चलने वाली है और भी बहुत सारे क्वेश्चन इस पे आने वाले हैं, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन। नोट्स बनाइए, उनको प्रॉपर नोट करते रहिए, क्योंकि पेपर में जब बैठोगे तो ये एज इट इज आपको क्वेश्चन मिलने वाले हैं वहाँ पर। ठीक है, इसका कमेंट जरूर करिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, और इसी तरीके से जुड़े रहिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़ने की कोशिश करिएगा।